इंडियन रेसिपीज को डिलीशिस बनाने में इंडियन मसालों का बहुत बड़ा हाथ है एक सिंपल सी डिश में भी चार चान लग जाते हैं अगर उसमें स्पाइसिस एप्रोप्रियेट कॉंटिटी में हो कुछ फिवर्स जानना चाहते हैं कि अपनी रेस्पी वीडियो या फिर व्लॉग्स में भी जो मसाला में यूज करती हूँ उनको बनाती कैसे हूँ कुछ पाउडर मसाला में मार्किट से बाय करती हूँ और कुछ को मैं खुद बनाती हूँ सो आज मैं 5 मसाला रेस्पी आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ इनका यूज आपके खाने के स्वात को कई गुना बढ़ा देगा चलिए स्टार्ट करते हैं मेन मसाला यानि की गरम मसाला रेस्पी से सारे मसालों को रोस्ट करते हुए फ्लेम हमेशा हमने लो ही रखना है तो गरम मसाला बनाने के लिए पैन में सबसे पहले मैंने लिया है 1 फॉर्थ कप साबुद धनिया, 1 फॉर्थ कप जीरा, 1 टेबल स्पून सॉफ इन तीनों चीज़ों को हमने लो फ्लेम पे 1-5 मिनट तक रोस्ट करना है हाई फ्लेम पे रोस्ट नहीं करना है, बहुत जाद तक रोस्ट नहीं करना है नहीं तो मसाले जल जाएंगे और उनका टेस्ट भी खराब हो जाएगा रोस्ट हम इसलिए करते हैं ताकि मसाला ग्राइंट करने में प्रॉबлем ना आए आप चाहेn तो इने धूप में भी सुखा सकते हैं एक पूरा दिन को धूप लगवाने के बाद इसको ग्राइंट तो मसाला प्रॉपर ग्राइंट हो जाता है तो आब एक बॉल में मैंने इन तीनों चीज़ों को निकाल लिया है जो की रोस्ट हो चुकी है उसके बात पैन में मने डस से बारा बड़ी एलाईची दस से बारा छोटी एलाईची साथी लौंग लिये हैं 10 से बारा थोड़ी quantity में बनाएं ताकि आपका एक मन्त के अंदर-अंदर खतम हो जाएं कि बार-बार खोलने और यूज करने से इनका अरोमा धीरे-धीरे खतम होने लगता है आप चाहें तो इन सभी चीज़ों को एक साथ भी roast कर सकते हैं लेकिन अलग-अलग roast करने से ये अच्छे से roast हो जाती है क्योंकि कोई मसाला ज़ादा टाइम लगता है roast होने में तो कोई कम तो बस इन सबको मैंने अब grinder jar में निकाल दिया है और उसके बाद इसमें डाला है थोड़ा सा अद्रक का powder जिसे कि हम salt powder भी कहते हैं powder बनाते वक्त grinder को थोड़ा रोक रोक कर चलाएं ताकि मसाले अच्छे से पिस जाएं और मसालों की गरम होने की वज़ा से grinder को भी कोई हाम ना हो लीजिए हमारा गरम मसाला तो तयार हो गया है आप इसे किसी dry container में निकालेंगे लेकिन ध्यान रहे ये container आपका air tight container होना चाहिए नहीं तो moisture की वज़ा से आपका मसाला खराब भी हो सकता है और इसे use करने के लिए हमेशा dry spoon का ही इस्तिमाल करें मैं मसाला हमेशा थोड़ी quantity में बनाती हूं और इन्हें store करने के लिए इसी तरह के छोटे containers का इस्तिमाल करती हूं कौन से container में कौन सा मसाला है ये जानने के लिए हर container पे एक slip का होना बहुत जरूरी है पेपर पे उसका नाम लिख के टेप के साथ उसको stick कर सकते हैं दाकि आप जान सकें कि कौन सी डिबी में कौन सा मसाला है ऐसा गरने से kitchen में काम करना ना सिर्फ आपे के लिए असान होता है बलकि कोई भी अंजान आदमी भी आपके kitchen में easily काम कर सकता है लेकिन मसाला रेस्पी है जिसके बारे में बहुत बार पूचा गया चाय मसाला इसे बनाने के लिए 7-8 sticks ली हैं मैंने दाल चीनी की और साथी 30-40 ली हैं मैंने छोटी इलाइची इन दोनों चीज़ों को मैं roast करूँगी वो भी 1-5 मिनट लो फ्लेम पे इन दोनों चीज़ों को roast करने के बाद मैंने ग्राइंडर जार में डारेक्ट ही निकाल दिया है अब उसी पैन में एक टेबल स्पून के राउंड मैंने सौंफ डाली है अब इसे भी 1-5 मिनट तक मैं roast करूँगी कुछ लोग ब्लैक पेपर यानि की काली मिर्च के दानों का भी इस्तेमाल करते हैं चाय में लेकिन हम लोग नहीं लेते हैं तो इसलिए मैंने नहीं डाला है अगर आप डालना चाहें तो इसी टाइम पे आप सौंफ के साथ उसे भी roast कर सकते हैं और अब इसे भी मैं ग्रीन पेटल्स का यूज इसके टेस्ट को तो बढ़ाता ही है और साथ ही डाजेस्टिव सिस्टम में गुड बैक्टीरिया की ग्रोथ को भी इंकरीज करता है और ये एक हर्बल रेमिडी की तरह काम करता है जिससे यूरिनरी इंफेक्शन, कॉंस्टिपेशन या डाइरिया जैसी प्रॉब्लम्स क्यूर हो जाती है इसी तरह से अगर आपके घर में तुलसी का पौदा है तो दो चार पते तुलसी के तोड के लाएं और वो भी चाई में डाल दें आप चाहे तो उनको सुखा कर इसका पौडर बनाके इस मसाला में भी एड़ कर सकते हैं कोई जानता है कि तुलसी भी एक मेडिसन की तरह ही काम करती है वाइरल फीवर हो या फिर आपको खांसी हो जुकाम हो तो बैस्ट होता है कि जब आप चाई पीते हैं तो तुलसी के दो-चार पते उसमें आड़ कर लें और एक छोटा चमज डाल रही हूँ मैं अदरक का पाउडर यानि की सौंट का पाउडर आप चाहें तो इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं क्योंकि आज कल विंटर्स में हम अदरक वैसे भी चाय में कूट कर डालते हैं उसका भी टेस्ट काफी अच्छा आता है लीजिए चा ये मसाला की स्लिप एक बार ये मसाला ट्राइज रूर कीजेगा आई होप आप डिस्पॉइंट नहीं होंगे नेक्स्ट रेसिपी है चना मसाला जिसे हम पंजाबी में चोले मसाला भी खेते हैं इसे बनाने के लिए पैन में सबसे पहले वान फोर्ट कप साबुद धनिया वान फोर्ट कप जीरा दस से पंदरा लॉंग लिए हैं दस से बारा बड़े इलाइची कुछ दाने लिए हैं ब्लैक पर्पर यानी काली मिलच के दो लिये हैं जावित्री के पीसिस, एक जैफल लिया है और साथी चार से पांच लिये हैं सिनेमन स्टिक यानी की दाल चीनी, अब इन सब चीजों को वही हम एक से तेड़ मिनट तक लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे, इंग्रीडियंट्स व भी हम एक मिनट के लिए रोस्ट करेंगे, चना मसाला पाउडर की जो मैं रेस्पी आपके साथ भी शेयर कर रहे हूं, वह बहुत ही बेस्ट रेसिपी है, आप इसे स्पाइसी पनाना चाहें तो आप इसमें सूखी हुई लाल मिर्च और एड़ कर सकते हैं, इस मसाला को बन नहीं करना है इनको, जैसे ही वह हलके से क्रेकर होने लगें तो आप इनको निकाल लें, इसके बाद हम इन में कुछ ड्राइ इंगिनिट्स डालेंगे, सबसे परहे दो चमज के रॉन में ले लिया है, आमला पाउडर उसके बाद डाला है, इसमें जिंजर यानिकी सौट का आमचुर पाउडर डाला है, एक छोटा चमज डाला है, मैंने हींका और साथी डाला है, इसमें ब्लैक सॉल्ट, अब इन सब चीज़ों को एक साथ हम डालेंगे ग्राइंडर जार में और ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लेंगे, नेक्स्ट रेसिपी है चिकन मसाला, इसके लिए पैन में सबसे पहले लिया है, वन थर्ड कप के अराउंड खस-खस, खस-खस को हम बिलकुल लाइट ब्राउन होने तक रोस्ट करेंगे, और इसी एक बोल में निकाल के साइट कर देंगे, और एक पैन में डालेंगे, वन फ पैन में पैन में पैन में जावित्री के वही एक से लिएड मिनट तक रोस्ट करेंगे, और खस-खस के साथ उसी बाल में इन सब चीजों को भी डाल देंगे, और उसके बात चलेंगे अपने नेक्स टेप पे, और हमारा नेक्स टेप है, सुकी साबुत, लाल मिच और कसूर मेथी मेथी को रोस्ट करना, इन दोनों चीजों को हम एक साथ, एक से लिएड मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे रोस्ट करेंगे, इन मसाला थोड़ा स्पाइसी होता है, इसलिए हमने लाल मिर्च का इस्तिमाल इसमें जादा किया है, उसके बाद मैंने एक चमश डाला माल हमारी भूक और बढ़ा देता है, फिफ्ट एंड लास्ट रेसिपी है सांबर मसाला, इसके लिए पैन में डाले हैं दो टेबल स्पून चना दाल, दो टेबल स्पून उड़त की दाल और दो ही टेबल स्पून तूर यानिकी अरहर की दाल, तीनों दालों को लो से मीडि के लिए रोस्ट करेंगे, दालें रोस्ट हो जाएं तो उसके बाद इन्हें निकाल देंगे एक बोल में, इसके बाद उसी पैन में वन टेबल स्पून मेथि सीड्स लेंगे, उसे भी एक से डेड मिन तक रोस्ट करेंगे और उसी बोल में डाल देंगे, फिर से उसी पैन म हम डालेंगे 1 4th cup साबुत धन्या और 1 4th cup जीरा दोनों चीजों को अच्छे से रोस्ट करेंगे हर मसाले को हमने बहुत ही कम टाइम के लिए और low to medium flame ही रोस्ट करना है ध्यान रहे कि हाई फ्लेम पे रोस्ट ना करें कोई मसाला जल ना जाए इसके बाद पैन में लिया है एक कड़ी पता आपके पास fresh पड़े हैं तो वो भी चलेंगे उनको भी roast कर सकते हैं या फिर आपके पास dry किये होए कड़ी पता पड़े हैं तो वो भी आप use कर सकते हैं तब चीजों को एक bowl में डालने के बाद डालेंगे एक छोड़ा चमच हींग और एक चमच जालेंगे हल् झालेंगे हूव सुचअ कर सकते हैं थालेंगे हैं